इसा के परमेश्य के वच्चन में लिखा है तब उन्होंने संकट में यहावा की दुहाई दी और उसने उनको सकेथी से छुड़ाया और उनको ठीक मार्ग पर चलाया ताकि वैब बसने के लिए किसी नगर को जा पहुंचें आईए देखें यह वच्चन इस भाई की जिंदगी में कैसे फल लेकर आया इस भाई का नाम विजे कुमार है और यह बताते हैं कि इनकी मेरेज लाइफ बहुत ही दिस्टर्ब्ट थी यह दोनों पती पतनी आपस में लड़ते जगडते रहते थे इनमें जगड़ा बेवजा ही हो जाता था इनकी शादी में कुछ गलत फैमियों के कारण यह पूरा परिवार बिखर चुका था इनकी वाइफ इंडिया अपनी बेटियों के साथ चले गए थे और ब्रदर विजे इटली में ही रह चुके थे ब्रदर विजे और इनकी वाइफ आपस में बाचित करनी नोने बंद कर दी थी और ये मेरेज डाइवोर्स की तादार पर भी पहुंच चुकी थी परमेशे के दास पास्टर आशिश बटी जी इस परिवार के लिए पुलपट से खास प्रतनाएं करते थे और परमेशे की दासी पास्टर प्रिया भटी जी ने इनकी वाइफ को प्रोफेटिक वर्ट्स दिये और कहा के परमेशे आपको अपने घर में जरूर लेकर आएंगे परमेशे के अनुगरे के द्वारा ब्रदर विजे जी की वाइफ अंको नरूला मिनिस्ट्रीज में मौजूद थे और परमेशे के दास अपॉस्टर अंको यूसफ नरूला जी ने प्रातना के दौरान इनकी पतनी से कहा आपकी मेरिज के उपर अटेक है आप दोनों एकठा रहनी पाते आप अपने पती को अबरोड से बलाएं ताकि मैं प्रातना कर सकूँ और इसके बाद इनकी वाइफ के उपर लेहन प्रातना हुई ब्रदर विजय जी इंडिया नहीं जाना चाहते थे इनका मानना था के परमिशर ऐसे भी कारे कर सकते हैं और वैसे ही कुछ दिनों के बाद ब्रदर जी के ड्रीम में परमिशर के दास अपॉस्टर अंको यूसफ नरूला जी आए और इनके लिए लेहन प्रातना की और इनकी बड़ी बेटी के ड्रीम में प्रातना की हालिलूया परमिशर ने ब्रदर विजय जी के विश्वास को पक्का किया और संपूरन भी किया और इस परिवार को फिर से मिलाया आज पांच सालों के बाद ये परिवार परमिशर की महिमा के लिए कठा हुआ है और परमिशर ने दिलों के में में मिलाब को करवाया डाइवोर्स को भी कैंसल किया आज ये परिवार खूश है परमिशक की हजूरी में और ये दोनों पति-पत्नी अपनी मेरेज लाइफ को इंजॉय करते हैं और एक दूसरे से प्यार करते हैं और एक दूसरे को समझते भी हैं जैसे की परमिशन ने इस बिखरे हुए परिवार को फिर से मिलाया और इनकी मेरेज पर अटैक को खतं किया परमिशन आज भी परिवारों को मिलाता है रिष्टों को जोड़ता और पूरा चुटकारा देता है परमिशन के दहीने हाथ के लिए कोई भी काम असंभव नहीं है परमिशन को पुकारे और उसी से उत्तर पाएं और आप भी परमिशन की महिमा को देखने पाँगे परमिशन के गहरे भेदों को सुनने के लिए जुष्टात्मा और बिमारी से अजादी पाने के लिए और अपने जीवन में परमिशन के जीवित और सामर्ती हाथ को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आप परमिशन के दास के दोरा दी हुई तीचिंग्स को सुन सके और उन बड़ी कवाईयों को भी सुन सके जो की परमिशन अपने लोगों के जीवन में करता है